अस्सलाम वालेकुम, welcome back to King Birds Care. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? मैं हूं ashfaq Ahmed. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Gouldian finch के ऊपर। Gouldian finch कितने किस्म की आती हैं, क्या क्या उसकी अकसाम होती हैं, कलर वाइज उसको हम किस तरह पहचान सकते हैं और सबसे बड़ी बात इसके अंदर male female का डिफरेंस हम किस तरह कर सकते हैं। तो एक कंप्लीट इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, स्किप नहीं कीजिएगा, एंड तक देखिएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दें। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ बिना किसी देर के। तो चलिए शुरू करते हैं आज की video, let's go.
Lady gouldian finch की बात की जाए तो ये डिफरेंट कलर में और काफ़ी अट्रैक्टिव कलर्स के अंदर आती हैं, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा पसंद की जाती हैं। अच्छा जी, अब जहाँ तक रही बात कलर्स की, तो यही सबसे बड़ी कन्फ्यूजन आती है कि ये कौन सी म्यूटेशन है और इसकी प्राइस क्या होंगे। तो सबसे बड़ा क्वेश्चन लोगों के जहनों में यही आता है lady gouldian के हवाले से। अच्छा जी, अभी मैं आपको बताऊंगा इसकी बेसिक म्यूटेशंस और एक एवरेज जो है वो उसके प्राइस भी बता दूंगा जो अभी मार्केट में चल रहे हैं। सबसे पहले आती है ग्रीन बैक। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इन दोनों के बैक का कलर जो है वो ग्रीन है। ऑल्दो इसके अंदर भी थोड़ी सी और म्यूटेशंस होती हैं, जैसे आपको दिख रहा होगा कि एक जो है वो पर्पल चेस है और एक वाइट चेस है। अच्छा जी, ये दोनों जो है वो मगर ग्रीन बैक हैं। तो ये बेसिक म्यूटेशन ग्रीन बैक है, बाकी इसके अंदर और भी म्यूटेशन होती हैं। अच्छा जी, ग्रीन बैक की प्राइसिंग के हवाले से बात की जाए तो अभी इसका जो पेयर है वो 12 से 15 हज़ार रुपये का मार्केट के अंदर चल रहा है अडल्ट पेयर। अच्छा, gouldian के अंदर सबसे बड़े जो एक मिसअंडरस्टैंडिंग है कि वो अपने बच्चे जो है वो नहीं पालती या अंडे जो है वो नहीं सेकती। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल ही नहीं सेकती। कुछ पेयर ऐसे होते हैं जो कि अपने अंडे नहीं सेकते, लेकिन कुछ ऐसे भी पेयर होते हैं जो कि अपने अंडों को हैच भी करते हैं, सेकते भी हैं और उसमें से बच्चे भी निकालते हैं और उन बच्चों को पालते भी हैं। अच्छा जी, अब बात करते हैं इससे अगले म्यूटेशन की जो कि कहलाती है येलो बैक। जिस तरह ये ग्रीन बैक थी, इसके बैक का कलर जो है वो ग्रीन था, इसी तरह येलो बैक के अंदर बैक से जो कलर होता है वो येलो होता है। अच्छा, इसके अंदर भी थोड़ी सी कलर की चेंजिंग होती है। प्राइस की बात की जाए तो इसके प्राइस तकरीबन 15 से 20 हज़ार रुपये का इसका अच्छा पेयर चल रहा है। अच्छा, प्राइस जो है वो ऊपर नीचे हो सकते हैं, ये अभी की मार्केट के हिसाब से मैं प्राइस आपको बता रहा हूँ। अच्छा जी, एक और चीज़ यहाँ पर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये पेयर है येलो बैक का, इसके अंदर जो रेड हेड है वो मेल है, दूसरी वाली फीमेल है। रेड हेड का जो चेस्ट है वो वाइट है और फीमेल का चेस्ट जो है वो पर्पल है। अब अक्सर लोग जो है वो इसके अंदर इसके चेस्ट से ही जो है वो अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रहे होते हैं कि ये मेल है या फीमेल है। अब मैंने आपको बताया था, ये देखें आप, ये जो ग्रीन बैक का पेयर था इसके अंदर ये जो सामने बैठी हुई ये फीमेल है, जबकि इसका जो चेस्ट है वो वाइट है और मेल का चेस्ट जो है वो पर्पल है।
अक्सर लोग जो है वो मेल फीमेल का डिफरेंस इनके कलर से कर रहे होते हैं, यानी कि कलर की चेंजिंग से कर रहे होते हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। मेल फीमेल का भी मैं अभी आपको आगे बताता हूँ, ये आपने जहन में रख लेना है कि इस तरह इसमें मेल फीमेल का पता नहीं लगता। अच्छा जी, अब चलते हैं नेक्स्ट म्यूटेशन की तरफ। अब ये जो इस वक्त आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये ब्लू बैक के नाम से आती है gouldian. अच्छा जी, जिस तरह मैंने आपको बताया ग्रीन बैक gouldian, उसके बाद आई येलो बैक gouldian, उसके बाद आती है ब्लू बैक gouldian. अच्छा, उसी तरीके से जैसे पहले वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया कि फेस का कलर चेंज है, कहीं ब्रेस्ट का कलर चेंज है, इसी तरह ब्लू के अंदर भी जो है वो इनके ब्रेस्ट का कलर भी चेंज होता है और फेस का कलर भी, हेड का कलर भी चेंज होता है। और प्राइस की बात की जाए तो ब्लू बैक अभी मार्केट में तकरीबन 25 से 30 हज़ार रुपये का पेयर चल रहा है। अब बात करते हैं इसके बाद की म्यूटेशन की, जो कि सबसे ज़्यादा रेयर भी कहलाई जाती है, मार्केट में भी बहुत कम देखने को मिलती है और इन म्यूटेशंस के अंदर उसके प्राइस भी जो है वो इनसे ज़्यादा हैं। अच्छा जी, ये कहलाई जाती है सिल्वर बैक। यहाँ पर आपको पिक्चर्स के में नज़र भी आ रही होगी, इसकी बैक जो है वो सिल्वर है। जिस तरह ग्रीन बैक, येलो बैक और ब्लू बैक, इसी तरह जो है वो सिल्वर बैक है। अच्छा, इसके अंदर भी सेम सिनेरियो है, इसमें भी जो है वो हेड का कलर चेंज होता है, ब्रेस्ट का कलर जो है मुख्तलिफ आते हैं, मुख्तलिफ कलर चेंज होते हैं, मगर बैक इसकी जो है वो सिल्वर होती है। तो ये चार म्यूटेशंस हैं बेसिक जो कि आप बैक से पहचान सकते हैं और उसके प्राइस का अंदाज़ा भी आप उस वक्त लगा सकते हैं। अच्छा जी, प्राइस कैटेगरी में मैंने बताया कि इसकी जो प्राइस है अभी मार्केट के अंदर ऑलमोस्ट तकरीबन 30 से 32 हज़ार रुपये और बाज़ जगहों के ऊपर 35,000 रुपये भी इसका पेयर सेल हो रहा है।
अच्छा, बहुत से लोग इनके सॉफ्ट फूड को लेके भी बहुत कंफ्यूज होते हैं कि इनको सॉफ्ट फूड क्या दिया जाए। देखिए, आप कुछ भी इनको सॉफ्ट फूड दे सकते हैं, कोई इतने इशू वाली बात नहीं है। जो आप sparrow फैमिली को अपना सॉफ्ट फूड दे रहे हैं, जावा को, finches को, वो आप सॉफ्ट फूड आप इन्हें भी दे सकते हैं। और मिक्स सीड की बात करें तो मिक्स सीड भी आप इनको finches वाली मिक्स सीड दे सकते हैं। अच्छा जी, अब बात करते हैं इनके मेल फीमेल के डिफरेंस की। और कोई सी भी म्यूटेशन हो, यानी कि ग्रीन बैक हो, येलो बैक हो या ब्लू बैक हो, सिल्वर बैक हो, कोई सी भी इसमें म्यूटेशन हो, सबके साथ एक ही सिनेरियो में आप इसके जेंडर को पहचान सकते हैं। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एक पेयर है, इसके अंदर जो वाइट चेस्ट में है वो फीमेल है और पर्पल चेस्ट में जो है वो मेल है। अब इसका फ़र्क किस तरह पता लगा सकते हैं आप, जब आप इनके फ्रंट से इनके कलर देखेंगे, बैक पे तो डार्क हैं, ख़ासतौर पे ग्रीन के डार्क ही होते हैं, तो आप जब इनके फ्रंट के ऊपर कलर देखेंगे तो वो आपको कलर काफ़ी लाइट नज़र आएंगे। फीमेल के कलर जो है वो डाइल्यूट हुए हुए होते हैं, लाइट होते हैं। यहाँ पर आप येलो कलर दोनों में कंपैरिजन कर लें तो मेल का कलर जो है वो काफ़ी डार्क नज़र आ रहा है, बिल्कुल क्लियर शॉकिंग नज़र आ रहा है, जबकि फीमेल का जो है वो डाइल्यूट हुआ हुआ कलर नज़र आ रहा है। ये एक बेसिक सी पहचान है जो आप किसी भी mutation में कर सकते हैं। अब मैं आपको आगे पिक्चर भी दिखाता हूँ।
अब इस पिक्चर में भी आप देख सकते हैं, आपको वाज़े नज़र आ रहा होगा कि लेफ़्ट साइड के ऊपर जो है वो फीमेल है, राइट साइड के ऊपर जो है वो कलर काफ़ी शार्प है, ये मेल है। अब आगे इस पिक्चर में भी आपने बताना है कौन सा मेल है और कौन सी फीमेल है, और इस पिक्चर में भी आपने बताना है कौन सा मेल है कौन सी फीमेल है। तो ये एक बहुत ही बेसिक था कि जिससे आप इनके जेंडर का कंफर्म कर सकते हैं। अच्छा, जो लोग इनकी ब्रीड करवा रहे हैं उनको पट्ठों में भी अंदाज़ा हो जाता है कि कौन सा पट्ठा जो है वो थोड़ा सा शार्प हो रहा है और कौन सा जो है वो डाइल्यूट हो रहा है। तो वो पट्ठों में भी, बड़े पट्ठों में भी बता देते हैं कि इनका जेंडर क्या है। अच्छा जी, अब एक और सवाल आता है, बहुत से लोग पूछते हैं कि भाई हमें शौक़ हो रहा है gouldian रखने का, या हम जो है वो अर्निंग के पर्पज़ से gouldian रखना चाह रहे हैं, तो हमें कौन सी gouldian रखनी चाहिए, कौन सी mutation से शुरू करना चाहिए। तो बहुत ही सिंपल है हल, आप सबसे लो mutation से इसको जो है वो शुरू करें, अपने पास ब्रीड कराएं, यानी कि ग्रीन बैक से जो है वो आप अपने पास 1 से 2 पेयर रखें, 2 पेयर रखें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। उसकी वजह यह है कि अगर आप ब्रीड कराते हैं, पट्टों को अपने पास रोकते हैं और बढ़ाने की कोशिश करते हैं, तो वो सेम ब्लड लाइन हो जाएगी अगर आप उन्हीं के बच्चों को आपस में ही लगाते रहेंगे। तो 2 पेयर होंगे जिनके बच्चों को आप आपस में लगाएंगे तो ब्लड लाइन भी स्ट्रांग होती रहेगी। तो बेहतर यह है कि आप 2 पेयर रखें और 2 पेयर को अपने पास ब्रीड कराने की कोशिश करें। बहुत सारे लोग हैं जो कि gouldian के ऊपर काम कर रहे हैं, आपको आसानी से इसकी जो है वो गाइडेंस मिल जाएगी। आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपका कोई सवाल हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, एज सुन एज पॉसिबल मैं उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा। और अगर आपका gouldian का कोई एक्सपीरियंस है या फिर आप gouldian अनकरीब बाय करने वाले हैं तो अपना एक्सपीरियंस लाजमी कमेंट में शेयर कीजिए। चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिए, आप लोग चैनल सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा मिलते हैं। अपना और अपने birds का बहुत ख्याल रखिए। Take care.